आज हम लोग ये वाला क्वेश्चन करेंगे। ये quadratic equation का बहुत मस्त क्वेश्चन है। If two roots of the quadratic equation, equation क्या है, बी माइनस सी ब्रैकेट में x square plus c minus a x plus a minus b equals to zero are equal, then let us prove that two b equals to a c. यानी कि हम लोग में के लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, जो दो रूट्स हैं हम लोग का वो दोनों इक्वल है। ये एक इन्फॉर्मेशन है। और दूसरा इन्फॉर्मेशन क्या है, ये इक्वेशन जो दिया हुआ है यहाँ से हम लोग निकालना है two b equals to a plus c. अब हम लोग आते हैं कि हम लोग को पहले से पता हुआ है, पता है कि जब हम लोग का दो रूट्स इक्वल होता है तो हम लोग का फॉर्मूला जो बन जाता है b square minus four a c equals to zero. अगर एक दो रूट्स इक्वल होता है तो ये हो जाता है, रेसिप्रोकल होता है तो फिर हम लोग करते हैं अल्फ़ा प्लस बीटा वाला जो फार्मूला हम लोग का है वो वाला हम लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अभी ये वाला तो करना नहीं है, अभी इसको इस्तेमाल करना है। हम लोग का इक्वेशन क्या है, ये है। अब हम लोग को एक सिंपल फार्मूला हम लोग मेरे हर एक वीडियो में बताया गया है कि quadratic equation जो होता है वो x square plus x plus c यानी कि constant x zero equals to zero होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ए जो है, यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उसको हम लोग ए कहते हैं। जो हम लोग का सीधा चार्यस फार्मूला होता है ना, जिसमें b square minus four a c होता है, उसका हम लोग ए निकालते हैं। इसी का हम लोग नीचे में ए निकालते हैं तो ये ए हम लोग का आ रहा है बी माइनस सी। कहाँ से आ रहा है, इस इक्वेशन से। इसी का हम लोग जब सी माइनस ए जो के बी है वो हम लोग निकाल लेते हैं, पहले फिर ए निकाल लेते हैं। तो हम लोग यहाँ से ए निकाला, फिर बी निकाला, फिर सी निकाला। ये तीनों निकालने के बाद हम लोग क्या करेंगे, b square minus four a c जो इक्वेशन है उसमें बी स्क्वायर की जगह पे ये वाला बी का वैल्यू, फोर ए के जगह पे ये ए वाला वैल्यू और ये सी के जगह पे ये वाला सी वाला वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे। जब हम लोग पुट करेंगे तो देखो हम लोग का बी स्क्वायर की जगह पे सी माइनस ए स्क्वायर लिख दिए हम लोग, ये वाला c minus a square, four a four b minus c के जगह पे हम लोग बी माइनस सी ये वाला लिख दिए और ए बी के जगह पे हम लोग ये वाला लिख दिए। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट, जब ये लिख कर इक्वल्स टू कर दिए तो नेक्स्ट आएगा सी माइनस ए स्क्वायर जो हम लोग का आया था, ये है देखो सी जो है ना, सी के जगह पे हम लोग लिखेंगे ए और ये ए के जगह पे बी, तो ये फॉर्मूला बनना है ना ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। तो बताओ ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है a square minus two a b plus b square, ठीक है। तो हम लोग का ये फॉर्मूला हम लोग लिख दिए ए स्क्वायर की जगह पे c square minus two a b की जगह पे माइनस टू ए सी और प्लस ए स्क्वायर। उसके बाद हम लोग माइनस फोर लिखे, माइनस फोर लिखने के बाद ये देखो नीचे में बी माइनस सी और ए माइनस बी जो है उसी का हम लोग पुट किए, तो बी माइनस सी जो है उसको हम लोग ए माइनस बी से पुट किए, तो हम लोग का क्या आ रहा है, बी को मल्टीप्लाई करेंगे पहले ए से फिर सी से, ठीक है? तो बी को पहले ए से मल्टीप्लाई किए तो ए बी, फिर बी को सी से मल्टीप्लाई किए, बी को बी से मल्टीप्लाई किए तो माइनस बी स्क्वायर, फिर माइनस सी को ए से मल्टीप्लाई किए तो माइनस ए सी, फिर माइनस सी को माइनस बी से मल्टीप्लाई किए तो प्लस बी सी, ठीक है? अब क्या किए, ये फोर को सब में मल्टीप्लाई कर देंगे। कैसे? Four A B, four B square, four A C, four B C, और यहाँ पे टू ए सी, यहाँ पे फोर ए सी, ठीक है? इन दोनों को घटा देंगे क्योंकि प्लस में है माइनस में है, तो टू ए सी यहाँ पे आ गया ए स्क्वायर, फिर सी स्क्वायर, फिर फोर बी स्क्वायर, ठीक है? माइनस फोर ए बी यहाँ लिख दिए, माइनस फोर बी सी यहाँ लिख दिए, टू ए सी लिख दिए क्योंकि फोर ए सी हम लोग का यहाँ आया था, टू ए सी यहाँ आया था, दोनों को घटा कर टू ए सी लिख दिए। अब क्या किए, देखो ये वाला जो पूरा फार्मूला बन रहा है, फार्मूला किसका बन रहा है, ये वाला देखो फार्मूला बन रहा है हम लोग का A square plus two A C plus B square का, ठीक है, sorry A square plus two A B plus B square का। तो यहाँ पे ए का जगह पे यही होगा और सी की जगह पे सी होगा। तो हम लोग का ये फार्मूला बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि ए प्लस सी का होल स्क्वायर। फिर हम लोग का ये आ गया टू बी स्क्वायर। ये टू बी स्क्वायर कहाँ से आ गया, ये फोर बी स्क्वायर था ना, इसी को हम लोग टू बी स्क्वायर बना दिए, ठीक है। ये करने के बाद हम लोग का नेक्स्ट क्या आएगा, minus four A B, five minus four B bracket में ए प्लस सी। तो यहाँ से देखो फोर बी है, यहाँ पे भी फोर बी कॉमन हो रहा है तो माइनस फोर बी बाहर ले लिए, ए प्लस सी बचा। अब इसमें ए प्लस सी बचा, ठीक है, और इसमें देखो ए प्लस सी का होल स्क्वायर टू बी का होल स्क्वायर, तो ये एक फार्मूला बनना है। किसका फार्मूला बनना है, A plus B, A square plus B square minus two A B का फार्मूला होता है ए माइनस बी। तो देखो इसको हम लोग ए स्क्वायर ले लिए, इसको बी स्क्वायर ले लिए, यहाँ पे two two B A C हो गया। जब हम लोग ये ले लिए, देखो ये A square B square two into two B A plus C, तो इसका फार्मूला हम लोग को अभी पता चला है A plus C minus two B square, यानी कि A minus B square. A हम लोग किसको लिए थे, ए प्लस सी को, और बी किसको लिए थे, टू बी को। ये हम लोग का आ गया। तो A plus C minus two B equals to zero कर दिए, क्योंकि जब स्क्वायर है तो उधर जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, और जीरो का स्क्वायर रूट जब होता है तो वो जीरो ही होता है, तो वो हो गया। तो और माइनस टू बी जो है उसको इस तरफ ले गए, यानी कि इसको इस तरफ ले गए, और इसको अरेंज करके लिख दिए क्या, टू बी प्लस ए सी। तो भाई हम लोग का आ गया answer two B plus A C, ठीक है। ये यहीं पे ये ख़त्म होता है ये वाला क्वेश्चन। Thank you.
अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, क्योंकि बेल आइकन दबाइएगा तभी आपको कोई भी नया वीडियो झट से सबसे पहले आपको मिलेगा। और अगर आप लोग इंस्टाग्राम या फेसबुक पे हैं तो वहाँ पे भी जाकर मेरे मेरे पेज को लाइक करें और फॉलो करें। और इसके अलावा और भी कोई दूसरे चैप्टर का क्वेश्चन आंसर को देखना है तो हम मेरे प्लेलिस्ट में जाकर चेक करें और डिस्क्रिप्शन में जो प्लेलिस्ट दिया है उसको भी जाकर चेक करें।